Hello class, welcome back बच्चों। तो बेटा लास्ट लेक्चर में हमने एक बड़ा क्वेश्चन कर लिया था, अभी हमने कॉन्टिन्यूशन में चलना है बेटा। अब सब बड़े ही क्वेश्चन करने हैं, लगभग थर्टी फाइव थर्टी सिक्स क्वेश्चन। और बेटा ये जान नहीं छोड़ेंगे, आगे आने वाले सारे चैप्टर्स में आएंगे बड़े क्वेश्चन। तो प्यारे बच्चों, करने का तरीका हर बार सेम है। रिक्वायरमेंट जो है हमारी वो फेयर वर्क है बेटा, बाकी सब वर्किंग नोट्स हैं। और try to attempt these question without journal entry, सबसे बड़ी बात बेटा। लो प्यारे बच्चों, स्टार्ट करेंगे एक अगले क्वेश्चन के साथ। मैं बताता हूँ कौन सा क्वेश्चन नंबर आज हम करने जा रहे हैं। तो हमने इकसठ क्वेश्चन कर लिया था बेटा लास्ट क्लास में। आज हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं 59। बहुत आराम से रीड करते चलते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर 59 को कहता है given below is a balance sheet of A and B who are carrying on partnership business on 31st of March 21. A and B share profit and losses in the ratio of 2 ratio 1. Balance sheet of A and B as at 31st of March 21. तो बेटा ए और बी पुराने पार्टनर हैं, पुरानी P S R two ratio one है बेटा, और उनकी बैलेंस शीट दिया उन thirty first of March twenty one. बेटा मैंने कहा था बैलेंस शीट बहुत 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 ध्यान से पढ़नी है। तो लाइबिलिटी में balance payable, creditors, outstanding expenses, capital दिया है ए और बी की। क्या लाइबिलिटी में कोई UNDISTRIBUTED PROFIT है? बेटा नहीं है, मैंने बहुत आराम से देखा नहीं है। Asset side cash in hand given है, कैश एट बैंक गिवन है, सन्ड्री डेटर्स गिवन है, स्टॉक गिवन है, प्लांट्स गिवन है, बिल्डिंग गिवन है। मेरे प्यारे बच्चों कोई गुडविल या कोई लॉसेस नहीं, गुडविल भी नहीं है और बेटा लॉसेस भी नहीं है। तो बेटा क्वेश्चन तो मेरा ख्याल बहुत सिंपल है, बढ़ते चलो आगे। कहता है C is admitted as a partner on first of April twenty one on the following terms. बेटा सी एडमिट हुआ है एक अप्रैल 2021 को, कुछ टर्म कुछ शर्तें बेटा बताई गई हैं। कहता है C will bring one lakh as his capital and sixty thousand as his share of goodwill for one fourth share in a profit. बेटा यानी कि सी का बेटा जो शेयर है वो वन फोर्थ है और बोलता है वो एक लाख रुपए कैपिटल के लेकर आया, साठ हजार रुपए गुडविल के लेकर आया। मुझे ये नहीं बोला कैश लेकर आया, तो बेटा मैं एंट्री बैंक से करता हूँ हमेशा ही। चलो जी, plant is to be appreciated to one lakh twenty thousand. बेटा प्लांट दिया हुआ है एक लाख रुपए, कहते हैं एक लाख बीस हजार रुपए तक लेके जाना है, तो बीस हजार रुपये बढ़ा देंगे बेटा। And the value of building is to be appreciated by ten percent. कहता है बिल्डिंग की वैल्यू दस परसेंट बढ़ानी है, डेढ़ लाख रुपए बेटा, पंद्रह हजार रुपये और बढ़ा देंगे बेटा। कहता है stock is found over valued by four thousand. Stock बेटा ओवर वैल्यूड है, यानी कि बेटा ज़्यादा दिखाया है, तो चार हजार रुपये से कम कर देना है।
A provision for doubtful debt is to be created at 5% of the sundry debtor. बेटा डेटर्स के ऊपर प्रोविजन क्रिएट करना है 5%, पहले कोई प्रोविजन नहीं है बेटा, क्रिएट कर देंगे। और creditor were unrecorded to the extent of 1000, liability unrecorded रह गई थी बेटा, रिकॉर्ड कर देंगे। कहता है pass the necessary journal entry, prepare revaluation account, partners capital account and show the balance sheet after the admission of C. तो इस बार बेटा बहुत कुछ फेयर वर्क में आ गया, journal entry, revaluation, partner capital और बैलेंस शीट। बेटा मैं जर्नल एंट्री नहीं कर रहा, ठीक है, आप अभी नहीं कर रहे मेरे साथ साथ, ठीक है ना, मेरे साथ साथ क्वेश्चन करेंगे तब नहीं कर रहे। जब घर से इस क्वेश्चन को रिपीट करेंगे, और कुछ होमवर्क नहीं दे रहा मैं, सिर्फ यही क्वेश्चन होमवर्क दूंगा। घर से जब इस क्वेश्चन को करेंगे तो जर्नल एंट्री के साथ करेंगे बेटा, ठीक है जी। मैं विदाउट जर्नल एंट्री कर रहा हूं, आप मेरे साथ साथ विदाउट जर्नल एंट्री सीख रहे हैं पहले इस क्वेश्चन को, फिर बेटा आप घर से जर्नल एंट्री के साथ इस क्वेश्चन को करेंगे। मैं अगले 2-3 क्वेश्चन जर्नल एंट्री के साथ कर दूंगा। ये क्वेश्चन नहीं कर रहा हूं बेटा क्योंकि मुझे आदत डालनी है बिना जर्नल एंट्री के। जब ये आदत डलने लगेगी बेटा तो जैसे क्वेश्चन कहेगा, जो रिक्वायरमेंट कहेगा मैं वो पूरी कर दूंगा। चलो जी बेटा बढ़ते हैं आगे। बेटा सबसे पहले मैं फॉर्मेट रेडी कर दूं उन सब चीजों का जो जो मुझे बनाना है। तो मैं क्वेश्चन कर रहा हूं 59 Revaluation Account. मैं बेटा जर्नल एंट्री को फेयर वर्क का पार्ट नहीं मान रहा, लेकिन आपको फेयर वर्क का पार्ट मान के करना है क्योंकि बेटा it is a requirement in a question. Revaluation account, particulars amount, particulars amount. लो बच्चों मैंने बाबू रीवैल्यूएशन का फॉर्मेट बनाया, Partners Capital Account. तो हमने बेटा Partners Capital Account का भी फॉर्मेट बनाया। बनाओ बेटा आगे बैलेंस शीट और वर्किंग नोट्स। लो जी मैंने बेटा बैलेंस शीट का भी फॉर्मेट बनाया। और बेटा वर्किंग नोट्स में सबसे, मैं पूरा ही लिख देता हूं, वर्किंग नोट्स में सबसे पहले सेक्रीफाइसिंग रेशो की मैं बात करूंगा। मेरे प्यारे बच्चों एक बात समझो बाबू, ए और बी की ओल्ड रेशो कितनी है? Old ratio of A and B Two ratio one. C आया है वन फोर्थ शेयर के लिए बेटा, और ऐसे केसेस में हमेशा old ratio would be the sacrificing ratio, यानी कि मेरे प्यारे बच्चों सेक्रीफाइसिंग रेशो कितनी है बेटा, टू रेशो वन। सबसे पहली बात मुझे ये करनी थी बेटा। अब उठाओ बैलेंस शीट, मैंने करने का तरीका बताया था। सबसे पहले ओपनिंग बैलेंसेस को ब्रॉट डाउन करते हैं। सबसे पहले लो बेटा मैं ब्रॉट डाउन कर रहा हूं, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। बेटा पूरा लिखना, मैं शॉर्टकट में लिखता हूं। By balance brought down one lakh eighty thousand, one lakh fifty thousand. लो प्यारे बच्चों, उसके बाद क्या हुआ, क्या कोई UNDISTRIBUTED PROFIT /LOSSES, कोई गुडविल, कुछ नहीं बेटा। आगे बढ़ो, कहता है C will bring one lakh as capital and sixty thousand as a share of goodwill for one fourth share in a profit. C आया एक लाख रुपए कैपिटल लेकर आया। मेरे प्यारे बच्चों मैं बैंक से करूंगा एंट्री, बाय बैंक। बेटा जब सी आया और कैपिटल लेकर आया तो क्या सी की कैपिटल बढ़ेगी? बढ़ेगी बेटा। किस साइड दिखाऊं? क्रेडिट साइड दिखाऊं। क्या नाम लिखूं? By bank. एंट्री क्या होगी? Bank account debit to C's capital. मन में सोचो और बेटा पोस्टिंग करो, कर दी पोस्टिंग। क्या बैंक बैलेंस बढ़ना चाहिए? बढ़ना चाहिए बेटा, एक मिनट की भी देरी ना करना, double posting hand to hand होनी चाहिए। बैंक बेटा पहले चालीस हजार रुपए का है, बैंक बैलेंस बेटा पहले चालीस हजार रुपए का है, एक मिनट भी मत लगाओ बेटा, ऐड कर दो वन लाख रुपए सी के कैपिटल के। बहुत अच्छी बात, लो जी मैंने ऐड कर दिए। और बढ़ो आगे, कहता है साठ हजार रुपए PREMIUM FOR GOODWILL के लाया। बेटा एंट्री क्या होगी? Bank to PREMIUM FOR GOODWILL. तो मेरे प्यारे बच्चों बैंक बैलेंस फिर बढ़ेगा, कैपिटल से भी बढ़ेगा, PREMIUM FOR GOODWILL से भी बढ़ेगा। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। और PREMIUM FOR GOODWILL का क्या होता है? Sacrificing partner in a sacrificing ratio, by PREMIUM FOR GOODWILL. बेटा PREMIUM FOR GOODWILL क्या होता है बाबू? सेक्रीफाइसिंग पार्टनर के लिए लाई जाती है कंपनसेशन, और ये रहे सेक्रीफाइसिंग पार्टनर और ये रही उनकी सेक्रीफाइसिंग रेशो। बेटा ए और बी सेक्रीफाइसिंग पार्टनर है, उनकी रेशो है टू रेशो वन। जो साठ हजार रुपए का प्रीमियम आया है बेटा मैंने टू रेशो वन में बांट दिया। लो प्यारे बच्चों, क्या इतनी तेजी से हमने इतना क्वेश्चन कर लिया? बेटा बहुत तेजी से किया हमने ये क्वेश्चन। बढ़ो आगे, कहता है प्लांट को अप्रिशिएट कर दो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक, जबकि बैलेंस शीट में बेटा प्लांट वन लाख का है। तो बेटा प्लांट की वैल्यू को अप्रिशिएट करना है, plant is a asset, asset को बढ़ाना है बेटा, यानी कि डेबिट करना पड़ेगा। प्लांट डेबिट टू Revaluation, और Revaluation Account में कहां पोस्ट करूंगा? बाय प्लांट बीस हजार रुपए। तो प्यारे बच्चों सोचने की ही बात है, जर्नल एंट्री मन में सोचते जाओ और करते जाओ। बाय प्लांट अकाउंट बेटा कितने रुपए? Twenty thousand rupees. Double posting आपके दिमाग में होनी चाहिए, मैं इसकी दूसरी पोस्टिंग कर रहा हूं। बेटा प्लांट कहता है एक लाख बीस हजार रुपए तक बढ़ाना है, बेटा मैंने बढ़ा दिया।
पहले एक लाख का दिया हुआ है पुरानी बैलेंस शीट में बेटा, और मैं क्या कर रहा हूं बेटा, मैंने नई बैलेंस शीट में वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का दिखा दिया है। बाबू आप बैलेंस शीट के फॉर्मेट में लायबिलिटी अमाउंट एसेट अमाउंट लिख लेना, मैंने छोड़ दिया। चलो जी आगे बढ़ो। कहता है बिल्डिंग की वैल्यू को अप्रिशिएट करना है दस परसेंट से और बिल्डिंग दी हुई है डेढ़ लाख रुपए। बेटा बिल्डिंग की दस परसेंट वैल्यू बढ़ानी है, बिल्डिंग इज अ एसेट, और एसेट की वैल्यू बढ़ानी हो तो बेटा डेबिट करना पड़ता है। तो मेरे प्यारे बच्चों बिल्डिंग को डेबिट कर दो पंद्रह हजार रुपए से। बेटा बिल्डिंग को डेबिट करोगे तो क्या लिखोगे, बिल्डिंग डेबिट टू रीवैल्यूएशन। तो Revaluation Account में इसकी पोस्टिंग भी बाय साइड होगी, बाय बिल्डिंग पंद्रह हजार रुपए। क्या बैलेंस शीट में भी रिकॉर्ड करना है? हैंड टू हैंड बेटा, टाइम मत लगाना वरना भूल जाओगे, पक्का बोल रहा हूं। तो बेटा बिल्डिंग को एक लाख पंद्रह हजार, सॉरी एक लाख पैंसठ हजार, डेढ़ लाख की पहले थी बेटा, दस परसेंट बढ़ाकर दिखा दिया मैंने। चलो जी बढ़ो आगे। बेटा आगे बोलते हैं stock is over valued by four thousand. Stock बेटा ओवर वैल्यू चल रहा है, चार हजार रुपए से फालतू दिखा रखा है आपने, तो बेटा कम करना है, और बेटा एसेट को कम करना है तो बेटा क्रेडिट कर दो। तो बेटा क्या एंट्री होनी चाहिए, Revaluation टू स्टॉक। और मेरे प्यारे बच्चों Revaluation Account में कहां आएगी, टू स्टॉक। कितने रुपए से कम करना है, चार हजार रुपए से कम करना है बच्चों। और बेटा स्टॉक बैलेंस शीट में कितना है, स्टॉक बैलेंस शीट में बेटा चालीस हजार का है। तो मेरे प्यारे बच्चों टाइम मत लगाना, चालीस हजार का स्टॉक चार हजार रुपए से कम कर दिया, यानी कि बेटा नई बैलेंस शीट में इसकी वैल्यू थर्टी सिक्स थाउजेंड ही जाएगी। लो बेटा बढ़ो आगे। बेटा बोलता है डेटर के ऊपर पांच परसेंट प्रोविजन क्रिएट करना है। बेटा प्रोविजन क्रिएट करना है मतलब लायबिलिटी क्रिएट करनी है, और लायबिलिटी क्रिएट करनी है तो मेरे प्यारे बच्चों क्रेडिट होगी, यानी कि revaluation to provision for bad and doubtful debt. और मेरे प्यारे बच्चों पोस्टिंग कहां होगी इसकी, बेटा Revaluation Account में to side, to provision for bad and doubtful debt, to provision for doubtful debt. लो मेरे प्यारे बच्चों, तो मैंने क्या करा, मैंने प्रोविजनिंग भी लिख दी बेटा, कितने रुपए, पांच परसेंट डेटर का। डेटर बेटा साठ हजार के हैं, उसका पांच परसेंट यानी कि तीन हजार रुपए मेरे प्यारे बच्चों। अब मैं क्या करूंगा बेटा, हाथों हाथ पोस्टिंग कर दूंगा बैलेंस शीट में। डेटर बेटा साठ हजार रुपए के थे, डेटर साठ हजार के थे, minus provisioning, provisioning for doubtful debt, पूरा लिखना आप बेटा। लो मैंने प्रोविजन माइनस कर दिया बेटा, यानी कि ये डेटर आ गए फिफ्टी सेवन थाउजेंड के।
लो प्यारे बच्चों, कहते हैं creditor were unrecorded to the extent of thousand. बेटा एक हजार रुपए के क्रेडिटर आप रिकॉर्ड नहीं कर पाए, कहता रिकॉर्ड करने हैं, तो मेरे प्यारे बच्चों रिकॉर्ड कर दो। एक लाइबिलिटी को आपको रिकॉर्ड करना है बेटा, कोई भी लाइबिलिटी रिकॉर्ड करनी हो क्रेडिट होगी, यानी कि बेटा एंट्री क्या होगी, Revaluation to creditor thousand rupees. लो बेटा मैंने कर दिया बेटा, ओहो सॉरी टू क्रेडिटर आएगा बेटा, टू क्रेडिटर्स थाउजेंड रुपीज। हाथों हाथ पोस्टिंग Balance SheetCh में बेटा, और Balance SheetCh में पहले भी क्रेडिटर दिए हुए थे फिफ्टी एट थाउजेंड के, तो बेटा पहले ही क्रेडिटर फिफ्टी एट के हैं और वन थाउजेंड और जुड़ गया, तो बेटा क्रेडिटर्स हो गए फिफ्टी नाइन थाउजेंड के। पहले फिफ्टी एट है बेटा, एक हजार रुपए और जुड़ गए, फिफ्टी नाइन हो गए। क्या क्वेश्चन खत्म हो गया बेटा? इतना सा ही था। अब क्या करना है बेटा, तीनों अकाउंट को क्लोज करना है, सॉरी दो अकाउंट को और एक Balance SheetCh को। बेटा Revaluation Account को क्लोज करेंगे, इसका प्रॉफिट या लॉस पार्टनर कैपिटल में जाएगा, यहां से क्लोजिंग कैपिटल निकालेंगे और वो Balance SheetCh में जाएगी और फिर टोटल बराबर आना चाहिए। बस एक बात ध्यान रखना बेटा, वो सारी एसेट्स वो सारी लाइबिलिटी रिकॉर्ड कर देना जिस पे कोई एडजस्टमेंट नहीं हुई अभी तक। ऐसा ना हो बेटा इसी का टोटल करने बैठ जाओ। वो सारी एसेट्स वो सारी लाइबिलिटी जिनके ऊपर कोई भी एडजस्टमेंट नहीं थी वो भी रिकॉर्ड हो गई बेटा Balance SheetCh में। लो बेटा फटाफट से हम करते हैं बाबू, highest total on the both side, credit side मेरी ज्यादा है, यानी कि अगेन Revaluation में प्रॉफिट आया बेटा। तो बेटा Revaluation में प्रॉफिट आया ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का, लेकिन ये क्या होता है, पुराने पार्टनर में बढ़ता है पुरानी रेशो में। To partners capital account, to partners capital account A में बढ़ जाएगा बेटा, बी में बढ़ जाएगा, किस रेशो में, two ratio one is the old ratio बेटा, मैं उसमें बांट रहा हूं। तो प्यारे बच्चों Revaluation Account फिनिश हो गया, जो इसका रिजल्ट आया Partners Capital Account, ये रहा पार्टनर कैपिटल अकाउंट बेटा, बांट दो बाबू। क्या से लेजर से ट्रांसफर करते हैं, अगर एक लेजर से दूसरे लेजर में आपने कोई चीज ट्रांसफर करनी है तो मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले साइड बदलो और दूसरी बात नाम बदल जाएगा। तो बेटा ये टू साइड रिकॉर्डेड है, ये बाय साइड रिकॉर्ड होगा, किस नाम से, बाय Revaluation Account. तो बेटा Revaluation Account से प्रॉफिट आ रहा है आपके पास, बाय Revaluation Account कितने रुपए, एटीन थाउजेंड और बेटा नाइन थाउजेंड। लो बच्चों, क्या बेटा मैंने सारा का सारा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया? बेटा बिल्कुल कर लिया। फटाफट से पार्टनर कैपिटल का टोटल करो और हाईएस्ट टोटल बेटा बोथ साइड। बेटा सी में टोटल वन लाख, तो बेटा यही टोटल मैंने लिख दिया, हाईएस्ट टोटल बोथ साइड लिख रहा हूं बाबू। यहां पर टोटल आया one seven nine triple zero, one seven nine triple zero, और यहां टोटल आया बेटा Two lakh thirty eight thousand. तो मेरे प्यारे बच्चों मैंने लिख दिया है। क्या ये मेरी क्लोजिंग कैपिटल है? बिल्कुल यही क्लोजिंग कैपिटल है, टू बैलेंस कैरेट डाउन। तो मैंने बैलेंसेस निकाल दिए बेटा, सेम बैलेंसेस आ गए। लो बेटा ये कहाँ जाएंगे? ये बेटा बैलेंस शीट में जाएंगे। लो बेटा मैंने बैलेंस शीट में लिख दिया कैपिटल अकाउंट ऑफ पार्टनर, या पार्टनर्स कैपिटल भी लिख सकते हो, कैपिटल अकाउंट बेटा ए का, बी का और सी का। ए का बैलेंस है two three eight triple zero, one seven nine triple zero and one lakh. तो मैंने बेटा एक बार से कैपिटल लिख दिया बेटा, फटाफट से मैं क्या करता हूं बाकी बैलेंसेस भी लिख देता हूं। क्या बेटा बिल्स पेबल में कोई एडजस्टमेंट थी? बिल्स पेबल में कोई एडजस्टमेंट नहीं थी बेटा, एज इट इज लिखी जाएगी ये liability. Bills payable amounted to rupees, bills payable है बेटा टेन थाउजेंड के। लो बच्चों उसके बाद बेटा बात करते हैं क्रेडिटर्स की। क्रेडिटर्स मैंने रिकॉर्ड कर दिए बेटा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस टू थाउजेंड, इसके ऊपर भी कोई एडजस्टमेंट नहीं थी बेटा, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस टू थाउजेंड। लो बच्चों मैंने रिकॉर्ड कर दिए हैं बेटा। बाबू अभी मैं एसेट साइड देखता हूं मैंने क्या क्या रिकॉर्ड नहीं करा। कैश इन हैंड मैंने रिकॉर्ड नहीं करा बेटा अब तक। Cash in hand amounted to rupees ten thousand. बढ़ो आगे, कैश एट बैंक बेटा ये रिकॉर्ड हो गया, फोर्टी पहले था और कैपिटल आई थी और गुडविल आई थी। सन्ड्री डेटर बेटा ये रिकॉर्ड हो गई डेटर। बाबू स्टॉक, स्टॉक भी रिकॉर्ड हो गया, प्लांट, प्लांट भी रिकॉर्ड हो गए और बिल्डिंग, बिल्डिंग भी रिकॉर्ड हो गई। एक बार टोटल करो और बेटा चेक करो क्या टोटल बराबर आया है। डोंट यूज कैलकुलेटर. बेटा मैंने वर्किंग नोट को रब कर दिया, मुझे टोटलिंग के लिए स्पेस चाहिए। बेटा मेरा टोटल बराबर आया है, एक बार आप अपना चेक कर लेना। Five lakh and eighty eight thousand, that means मैंने क्वेश्चन बिल्कुल ठीक किया है और मैं बुक में भी आंसर देख पा रहा हूं बेटा, बुक का भी बैलेंस शीट का total five lakh and eighty eight thousand है। तो बेटा हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन भी फिनिश हो जाता है। आपने क्या करना है, इस क्वेश्चन को रिपीट करना है, लेकिन जर्नल एंट्री साथ में करके देनी है मुझे। Journal entry, revaluation account, partner capital और बैलेंस शीट आपने सब कुछ साथ में करके देना है। तो प्यारे बच्चों अब हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट करते हैं।
बोलता है बेटा A and B are carrying business on, sorry carrying on a business in partnership and sharing profit and losses in the ratio of three ratio two. A और बी बेटा बिजनेस कर रहे हैं, ओल्ड रेशो थ्री रेशो टू है। Their balance sheet as at thirty first of March twenty one stood as, बेटा उनकी बैलेंस शीट आपको बताता है इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को कैसी है। बेटा क्रेडिटर दिए हुए हैं मेरे को ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये, मुझे जनरल रिजर्व दिए हुए हैं बेटा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, मुझे ए और बी की कैपिटल दी हुई है five one four five zero three six seven five zero. Asset side देखो बेटा, मुझे कैश दिया हुआ है पंद्रह सौ रुपये, स्टॉक दिया है, डेटर दिया है, फर्नीचर दिया है, मशीनरी दिया है और गुडविल दिया है बेटा। तो बहुत कुछ लाइबिलिटीज में पता है, बहुत कुछ एसेट्स में। अगर मैं ढंग से देख रहा हूं बेटा, ए और बी की कैपिटल तो है ही है, जनरल रिजर्व भी है लाइबिलिटी में और गुडविल बेटा है, बुक गुडविल, तो बेटा इसको राइट ऑफ भी करना पड़ेगा आपको। अगर आप ढंग से देखोगे ना बैलेंस शीट, कम से कम दो से तीन इंफॉर्मेशन जरूर होती है बेटा। पार्टनर्स कैपिटल की तो इंफॉर्मेशन है ही है बेटा, UNDISTRIBUTED PROFIT भी है, जनरल रिजर्व है और बेटा ओल्ड गुडविल भी दी है बेटा, बुक गुडविल जिसको आप बोलते हो, तो इसको राइट ऑफ भी करना है आपको। पढ़ते चलो। They admit C into partnership on first of April twenty one and give him one eight share in a future profit on the following terms. C को एडमिट किया बेटा आपने फर्स्ट ऑफ अप्रैल ट्वेंटी वन को और सी का शेयर दे रहे हो आप वन एट। बाबू कहते हैं goodwill of the firm to be valued at twice the average of average of the last three year profit which amounted to rupees twenty one thousand, twenty four thousand and twenty five thousand five sixty. बेटा गुडविल की भी वैल्यूएशन करने का तरीका बताया उसने, कहता है ट्वाइस कर देना पिछले तीन साल के प्रॉफिट का एवरेज का, तो यानी कि number of year purchase is two और बेटा मुझे एवरेज प्रॉफिट मेथड लगाना है तो गुडविल की कैलकुलेशन मैं कर सकता हूं। और आपको बोलता है C is to bring cash for the amount of his share of goodwill, यानी कि सी कैश में नगद लेकर आया बेटा गुडविल का पैसा, और आपको बोलता है C is to bring cash fifteen thousand as his capital, और सी पंद्रह हजार रुपए कैपिटल के भी कैश लेकर आया बेटा, ठीक है जी। और आपको बोलता है pass the necessary journal entry and record these transaction, draw out the balance sheet of a new firm and determine new PSR. फंसा दिया बेटा बेफालतू में। इसने बोला जर्नल एंट्री करो, बैलेंस शीट बनाओ और नई पीएसआर निकालो। बेटा अगर ये नहीं कहता तो मैं नई पीएसआर तो बिल्कुल ना निकालता। और रही बात बेटा, इसने कहा कि जर्नल एंट्री के बाद बैलेंस शीट बनाओ। बेटा बैलेंस शीट बिना Partners Capital Account के नहीं बन सकती, चाहे आपने मांगा नहीं है, मुझे रफ में बनाना पड़ेगा Partners Capital Account, पर बनाना जरूर पड़ेगा बेटा, क्योंकि जब तक क्लोजिंग कैपिटल नहीं आएगी तो how can I determine the balance sheet without closing capital. तो क्लोजिंग कैपिटल तो चाहिए चाहिए। बस एक चीज से बच गया इस पूरे क्वेश्चन में, कहीं कोई रीवैल्यूएशन की बात नहीं है, तो मुझे Revaluation Account नहीं बनाना पड़ेगा, मैं उससे तो बच गया बेटा।
लेकिन Partner Capital Account से आप बच नहीं पाओगे। अगर एक या दो एडजस्टमेंट भी बेटा Revaluation की देता है ना, तो सबसे इजी पड़ता है Revaluation Account बनाना रादर देन जर्नल एंट्री। चलो इस क्वेश्चन में मैं आपके साथ जर्नल एंट्री भी कर दूंगा, वरना मजा नहीं आएगा बेटा, हर बार आप करोगे तो। तो थोड़ी सी इस बार जर्नल एंट्री मैं कर देता हूं, बैलेंस शीट मैं बना देता हूं, पार्टनर कैपिटल रफ में बनाएंगे, लेकिन न्यू पीएसआर क्योंकि क्वेश्चन की मांग है बेटा, ये भी फेयर का ही पार्ट होगा। तो करने के लिए बहुत कुछ हो गया इस क्वेश्चन में बेटा, ठीक है ना, कुछ लगभग 20 से 25 मिनट लगेंगे, आराम से क्वेश्चन करते हैं बेटा। लो बच्चों, सबसे पहले फॉर्मेट रेडी करो जो जो आपको चाहिए। सबसे पहले फॉर्मेट बेटा, फॉर्मेट रेडी करने से पहले सबसे पहले तो मैं सोच रहा था कि मैं न्यू पीएसआर निकाल दूं। लो चलो अभी निकालते हैं न्यू पीएसआर भी। मुझे लगता है मेरे पास तो स्पेस की कमी ही रहेगी क्योंकि जर्नल एंट्री काफी है इस क्वेश्चन में। लो बेटा, तो हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 58, जिसमें पहले मुझसे जर्नल एंट्री, बैलेंस शीट और न्यू पीएसआर मांगी है। लो जी, मैं जर्नल एंट्री कर रहा हूं। जर्नल एंट्रीज, जर्नल एंट्री का फॉर्मेट बना लेना बेटा, बिना फॉर्मेट के कोई भी कुछ नहीं करेगा ना, बिना नरेशन के कुछ लिखना बेटा, कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, जीरो नंबर दे देगा टीचर बेटा। लो, date, particulars, ledger folio, amount debit, amount credit. तो मैंने जर्नल एंट्री का फॉर्मेट बनाया बेटा। बैलेंस शीट क्वेश्चन है मुझसे कहीं, बैलेंस शीट का फॉर्मेट बना लो। बैलेंस शीट बेटा मैं थोड़ी सी छोटी बना देता हूं इस बार बैलेंस शीट, मुझे लगता है मुझे स्पेस छोटा पड़ने वाला है बेटा। लायबिलिटीज, एसेट्स एंड अमाउंट। बेटा मैं काम करता हूं, आप मेरी बात सुनो बेटा, मैं एक काम कर रहा हूं, मैं वर्किंग नोट में Partner Capital Account बना रहा हूं। न्यू पीएसआर थोड़ी देर में कैलकुलेट कर देंगे, फेयर में ही कैलकुलेट करना है वो, मैं आखिरी में कैलकुलेट कर दूंगा न्यू पीएसआर। तो बेटा लो पूरा लिख लो, working note number one, working note number one. तो पहला वर्किंग नोट बना रहा हूं मैं Partners Capital Account. बेटा मेरे लिए जबरदस्ती है, मुझे बनाना ही पड़ेगा, इसके बिना मेरा काम चल नहीं सकता। Partners Capital Account, बस इस क्वेश्चन में बच गए तो आप Revaluation से बच गए, बाकी कुछ नहीं बच पाए बेटा। पर्टिकुलर्स, पार्टनर के नेम है बेटा एबीसी, लो जी, पार्टनर के नेम है एबीसी, मैंने Partners Capital Account का फॉर्मेट रेडी करा, बैलेंस शीट, जर्नल एंट्री और न्यू पीएसआर मुझसे पूछी गई है। तो बेटा सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं, देखो करने का तरीका अभी भी वही है। सबसे पहले मैं बेटा पार्टनर्स कैपिटल में ओपनिंग कैपिटल को ब्रॉट डाउन कर रहा हूं। सबसे पहली चीज बाय बैलेंसेस ब्रॉट डाउन। लो मेरे प्यारे बच्चों, कितने? 51450 और बेटा बी का 36750। लो मेरे प्यारे बच्चों, आपने ब्रॉट डाउन करा। अब अगली बेटा कहानी क्या है, सबसे पहले बैलेंस शीट में दी हुई चीजों को खत्म करते हैं। पहले जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व बीस हजार रुपए के हैं मेरे प्यारे बच्चों, old partner and old ratio. बेटा जनरल रिजर्व लाइबिलिटी में है, खत्म करने के लिए डेबिट कर दो। General reserve account debit, general reserve account debit to A's capital to B's capital, to A's capital account and to B's capital account being reserve distributed. तो बेटा मैंने रिजर्व बांट दिया, कितने रुपए का बेटा? बीस हजार रुपए का रिजर्व था, थ्री रेशो टू, यानी कि बेटा ट्वेल्व थाउजेंड एंड एट थाउजेंड। लो जी पहली जर्नल एंट्री खत्म। क्या करूं बेटा, साथ साथ पोस्टिंग कर दो। जनरल रिजर्व से बेटा कैपिटल बढ़ने वाली है, मैं तो बिना जर्नल एंट्री के भी यही कर देता बेटा, मुझे तो जर्नल एंट्री की जरूरत ही नहीं है। बाय जनरल रिजर्व ये रहा ट्वेल्व थाउजेंड, ये रहा एट थाउजेंड। लो प्यारे बच्चों बढ़ो आगे। बेटा बैलेंस शीट में गुडविल भी दी हुई है, बुक गुडविल खत्म करो। एसेट है खत्म करने के लिए बेटा क्रेडिट करनी पड़ेगी, तो टू गुडविल। डेबिट किसको करोगे? Old partner in old ratio, A's capital account debit, A's capital account debit, B's capital account debit, being goodwill written off. लो बेटा मैंने गुडविल को भी राइट ऑफ कर दिया, अमाउंटेड टू रुपीज ट्वेंटी थाउजेंड। बेटा बीस हजार रुपए की गुडविल है, बीस हजार रुपए की गुडविल को राइट ऑफ कर रहे हो ओल्ड रेशो में, two three ratio two, three ratio two. तो मेरे प्यारे बच्चों ये कहां जाएगा? Partner Capital Account आप बना रहे हो बेटा, ए और बी का कैपिटल अकाउंट आप बना रहे हो, तो लिखोगे टू गुडविल। और गुडविल राइट ऑफ करने से क्या होता है बेटा, कैपिटल ही कम होती है बेटा। तो ए की कैपिटल भी कम कर दी और बी की कैपिटल भी कम कर दी। चलो जी बढ़ो आगे। तो बेटा दो जर्नल एंट्री हो गई, बढ़ो आगे।
बेटा आपको बोलता है अब इसके बाद कि सी कैश में लाया गुडविल और सी कैश में लाया कैपिटल। बेटा गुडविल की कैलकुलेशन मुझे वर्किंग नोट में करनी पड़ेगी, लेकिन कैपिटल कैश लाया पहले उसकी एंट्री कर दो, कैश अकाउंट डेबिट। और हुआ क्या बेटा, कैपिटल लेकर आया C to C's capital account, to C's capital account. मेरे प्यारे बच्चों क्या हुआ, being capital introduced by C, being capital introduced by C, C capital लेकर आया, अमाउंटेड टू रुपीज पंद्रह हजार रुपए। तो बेटा पंद्रह हजार रुपए की सी कैपिटल लेकर आया, बेटा सी कैपिटल लेकर आया पंद्रह हजार रुपए, सी की कैपिटल बढ़ेगी पंद्रह हजार रुपए से बाय कैश, बाय कैश सी की कैपिटल बढ़ गई पंद्रह हजार रुपए से। कैश में रिकॉर्ड करना मत भूलना, साथ साथ रिकॉर्डिंग करते चलो बेटा। कैश पहले पंद्रह सौ रुपए का है, पंद्रह हजार रुपए की सी की कैपिटल आ गई, मैंने रिकॉर्ड कर दिया बेटा। क्या मैं साथ साथ रिकॉर्डिंग कर रहा हूं? बिल्कुल साथ साथ रिकॉर्डिंग कर रहा हूं। क्या मैंने जनरल रिजर्व रिकॉर्ड कर दिए? कर दिए। इनकी कैपिटल में चला गया, चला गया। गुडविल, गुडविल खत्म कर दी, कैपिटल में चला गया, चला गया। कैश, कैश में चला गया, चला गया। सी की कैपिटल में चला गया, चला गया। बेटा साथ साथ हर चीज की पोस्टिंग करते चले जा रहे हैं, साथ साथ करते चले जा रहे हैं। जनरल रिजर्व बुक से खत्म हुआ, यहां कैपिटल में पोस्टिंग करनी थी, कर दी। गुडविल बुक से खत्म हुई, कैश में पोस्टिंग करनी थी, कर दी। कैश में पोस्टिंग कर दी, कैपिटल में पोस्टिंग कर दी। तो मेरे प्यारे बच्चों कुछ भी नहीं छोड़ा मैंने, सारी पोस्टिंग साथ साथ चल रही है। रही बात गुडविल की कैलकुलेशन की, working note number two, working note number two बेटा कहता है गुडविल कैसे कैलकुलेट करनी है, average profit of the three years. तो मेरे प्यारे बच्चों मैंने क्या करा, एवरेज प्रॉफिट निकालना शुरू कर दिया है बेटा तीन सालों का। और बेटा इसने बोला एवरेज प्रॉफिट का ट्वाइस, तो बेटा एवरेज प्रॉफिट का ट्वाइस ये फर्म की गुडविल आ जाएगी। फर्म की गुडविल आ गई फोर सेवन जीरो फोर जीरो, ये फर्म्स गुडविल है बेटा। और मुझे क्या करना है, मुझे सी का शेयर निकालना है जो वन बाय एट है बेटा। मैंने कहीं ना कहीं पढ़ा था बेटा ये शेयर वन बाय एट है बेटा।
तो बेटा गुडविल आ गई फाइव डबल एट जीरो। तो बेटा सी कहता है गुडविल के पैसे भी लेकर आया कैश में, कैश में लेकर आया तो जर्नल एंट्री क्या करोगे, cash account debit to premium for goodwill, cash account debit to premium for goodwill. कितना बेटा, five double eight zero. Being compensation brings by C, being compensation bring by C. मेरे प्यारे बच्चों क्या गुडविल लाने की एंट्री एक होती है? नहीं बेटा, दो एंट्रियां होती हैं और कंपनसेशन पर सेक्रीफाइसिंग पार्टनर का राइट है ना सेक्रीफाइसिंग रेशो। बेटा देखो ए और बी की ना पुरानी रेशो है थ्री रेशो टू और सी आया वन एट शेयर के लिए। ऐसे केसेस में old ratio would be the sacrificing ratio. तो बेटा आप गुडविल को बांट दो ए और बी में थ्री रेशो टू में। Premium for goodwill account debit, premium for goodwill account debit to A's capital account to B's capital account, to A's capital account and to B's capital account, being compensation distributed, being compensation distributed. बेटा गुडविल कितने की है, फाइव डबल एट जीरो की है मेरे प्यारे बच्चों, और उसको हमने बांटना है थ्री रेशो टू में। लो मैं कैलकुलेट करता हूं फटाफट से थ्री रेशो टू। बेटा ये आया थ्री फाइव टू एट और बच्चों अगर आप टू से मल्टीप्लाई कर दो तो पता लग जाएगा कितना आ रहा है। ये आया टू थ्री फाइव टू। तो बेटा गुडविल का शेयर आ गया बेटा ए का थ्री फाइव टू एट और बेटा ये आया टू थ्री फाइव टू। मेरे प्यारे बच्चों अभी जल्दी मत करना, अभी फटाफट से इसको क्या करो, इसको पोस्ट करो। तो बेटा कैश आया फाइव डबल एट जीरो का, तो सबसे पहले तो कैश आया। प्रीमियम फॉर गुडविल जितना डेबिट किया था उतना ही क्रेडिट, जितना क्रेडिट किया था उतना ही डेबिट, तो ये तो बुक से खत्म हो गया। ए और बी की कैपिटल बढ़ानी है आपको, तो मैं ए और बी की कैपिटल बढ़ा रहा हूं, लिख रहा हूं बाय प्रीमियम फॉर गुडविल।
By PREMIUM FOR GOODWILL ACCOUNT कितना बेटा? 35282352। लो मेरे प्यारे बच्चों, क्या सारी जर्नल एंट्री हो गई? बिल्कुल जी, सारी जर्नल एंट्री होगी। ग्रैंड टोटल लिख देना, ग्रैंड टोटल बेटा करके लिख देना। क्या बेटा और कुछ है पूरे क्वेश्चन में? और कहीं पर भी कुछ भी नहीं है। तो क्या कोई REVALUATION है? कुछ REVALUATION नहीं है बेटा, बस आप क्लोजिंग कैपिटल कैलकुलेट करो। लो मेरे प्यारे बच्चों, क्लोजिंग कैपिटल कैलकुलेट कर रहे हैं हम। Highest total on the both side, highest total on the both side, तो मैं हाईएस्ट टोटल कर रहा हूं बेटा। सर आप भी कैलकुलेटर का यूज नहीं करेंगे, मैं भी नहीं यूज करूंगा, दोनों हम बिना कैलकुलेटर के कर रहे हैं। तो मैं हाईएस्ट टोटल को लिख रहा हूं बोथ साइड, और बेटा यहां मैं निकालूंगा क्लोजिंग कैपिटल का balance by balance carried down. Sir आप भी नहीं यूज कर रहे कैलकुलेटर, मैं भी नहीं, बिल्कुल नहीं करेगा कोई कैलकुलेटर का यूज, वरना पेपर में नहीं होगा, मैं पक्का बता रहा हूं फॉर श्योर। कुछ भी हो जाए आपने कैलकुलेटर का यूज नहीं करना, ना मैं कर रहा हूं ना आप। तो बेटा मैंने बैलेंस कैरिड डाउन भी निकाल दिया। तो बाबू आप भी प्लस माइनस ही कर रहे हो, मैं भी प्लस माइनस कर रहा हूं। थोड़ी सी स्पीड हो सकता है मेरी ज्यादा हो, आपकी कम हो, मेरे से भी ज्यादा हो सकती है आपकी स्पीड अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो। तो बेटा मैं कैपिटल के बैलेंसेस लिख रहा हूं ए बी एंड सी के, 54798, 39102 और बेटा 15,000 रुपए। तो बेटा मैंने बैलेंस लिख दिया है कैपिटल के। अब आगे बढ़ो बेटा, जिन एसेट के ऊपर कोई एडजस्टमेंट नहीं थी वो एज इट इज। तो बेटा क्रेडिटर के ऊपर कोई एडजस्टमेंट नहीं थी और जनरल रिजर्व खत्म हो चुके हैं। तो बेटा लायबिलिटी साइड सिर्फ क्रेडिटर लिखना बाकी है, तो मैंने लिख दिया creditor amounted to rupees 11800। Cash बेटा टोटल कर देते हैं कैश का। तो बेटा मैंने कैश का टोटल करा, बढ़ो आगे। स्टॉक के ऊपर कोई एडजस्टमेंट नहीं, स्टॉक 28,000 एज इट इज। डेटर कोई एडजस्टमेंट नहीं बेटा, debtor as it is. Furniture कोई एडजस्टमेंट नहीं बेटा, एज इट इज। मशीनरी कोई एडजस्टमेंट नहीं बेटा, एज इट इज। और रही बात गुडविल की, तो वह बांट के खत्म कर चुका हूं बेटा, राइट ऑफ कर चुका हूं। तो अगर बेटा टोटल बराबर आया दैट मींस आपने हर चीज ठीक की है।
One one nine seven double zero, कुछ ना कुछ इसका मतलब बेटा आपने गड़बड़ करी है। अगर टोटल सही नहीं आया तो बेटा कुछ ना कुछ गड़बड़ है। सर ठीक आ रहा है टोटल, बिल्कुल ठीक आ रहा है टोटल। मैंने यहां पर कुछ एरर कर दी थी, मैं टोटल कर रहा हूं इस साइड का भी बेटा। अच्छा इस तरफ का टोटल अलग आ रहा है बेटा। लो जी लेट मी चेक बेटा क्या गड़बड़ हुई है। यहां पर गड़बड़ हुई है बेटा, यहां पर पक्का कोई ना कोई गड़बड़ की है मैंने। लो एक बार मैं चेक करता हूं दोबारा से। Six three four five zero three five two eight eight seven nine six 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 nine seven eight. ओहो मैंने यहां पर बेटा गलत लिख दिया, देखो टोटल यहां पर बेटा मैंने गड़बड़ करी, टोटल सेम नहीं लिखा, जिसकी वजह से पूरा क्वेश्चन हौच पौच हो गया। Five four nine seven eight और यहां पर भी यही गड़बड़ करी मैंने, five four nine seven eight. लो जी अब मेरे को मेरी गलती मिल चुकी है। तो बेटा अब बैलेंस शीट का टोटल बिल्कुल बराबर हो गया। हल्की सी एक गलती कर दी थी मैंने, ये नाइन सेवन एट था, मैंने सेवन नाइन एट कर दिया, जिसकी वजह से बैलेंस शीट पूरी खराब हो रही थी। और बेटा ऐसी चीजें देखो आपके सामने सामने मेरे साथ हो गई, ठीक है ना। ना मैं इसको एडिटिंग में हटाऊंगा बेटा कि मैंने गलती करी थी, अच्छा तो मैं कोई भगवान नहीं हूं, गलती मैं कर सकता हूं, टोटलिंग एरर हो सकती है। ये चीज पेपर में बहुत ज्यादा हो जाती है और बच्चा हो जाता है होपलेस।
कि मैंने कहाँ गड़बड़ कर दी। 15 मिनट बैलेंस शीट मिलाने में खराब करते हैं बच्चे। बेटा ऐसी चीजें होंगी थ्रू प्रैक्टिस खत्म हो जाएंगी, और अगर आप ढंग से देखोगे तो आपको गलती का स्कोप भी रहेगा कि आपने कहां पर गलती करी। मैंने एकदम से बताया कि मेरे को लग रहा है कि मैंने यहां कहीं गलती करी है बेटा, तो बाबू मेरे को देखकर पता लग गया कि इस क्वेश्चन में और कहीं गलती होने लायक थी नहीं। बाबू कहीं पर भी एसेट में गलती नहीं हो सकती थी, कोई रीवैल्यूएशन नहीं था, किसी और लायबिलिटी में गलती नहीं हो सकती थी क्योंकि रीवैल्यूएशन नहीं था। तो मैं समझ गया कि कहीं ना कहीं Partners Capital Account में मैंने गड़बड़ की है। तो प्यारे बच्चों ये आपके स्किल्स हैं, ये आपको सोचना पड़ेगा कि आप कहाँ गलती कर पाए होंगे। मैंने ढंग से क्वेश्चन देखा तो कोई एसेट नहीं थी, कोई लायबिलिटी नहीं थी, तो गड़बड़ कहीं तो हो नहीं सकती बेटा। हुई तो गड़बड़ पार्टनर कैपिटल में थी और मैंने बता भी दिया कि यहीं गड़बड़ की होगी मैंने। अब एक चीज रह गई इस क्वेश्चन में बेटा, मेरे पास ओल्ड रेशो है, न्यू रेशो है, और मुझे बेटा इस क्वेश्चन ने कहा है न्यू पीएसआर फेयर में चाहिए। तो बेटा मैं फेयर में न्यू पीएसआर भी कैलकुलेट कर रहा हूं, स्पेस की कमी है इसलिए मैं बेटा जर्नल एंट्री को रब कर रहा हूं। आप चाहो तो सबसे पहले न्यू पीएसआर भी कैलकुलेट कर सकते थे, वैसे मुझे न्यू पीएसआर का कुछ करना तो होता नहीं, इसी वजह से मैंने कैलकुलेट नहीं करी, लेकिन फेयर सॉल्यूशन का पार्ट है। बाबू आपको भी पता है ऐसे केसेस में हम न्यू पीएसआर कैसे कैलकुलेट करते हैं। Let the total share be 1, let the total share be equal to 1, remaining share, remaining share after C's share. बेटा एक टोटल शेयर है और उसमें से सी का शेयर अगर चला जाए तो रिमेनिंग शेयर जो ए और बी के लिए बच गया वो 7 और 8 है, 7/8। तो बेटा ए को कितना मिलेगा, बी को कितना मिलेगा? बेटा जो रिमेनिंग शेयर है उसका 3/5 और उसका 2/5 ले जाएंगे ए और बी। बेटा वो रिमेनिंग शेयर को वैसे ही बांटेंगे जैसे पहले बांटते आ रहे हैं बेटा 3:2 में। तो ये रेशो आएगी बेटा ए और बी की। बाबू 21/40, 14/40, तो new ratio of new PSR of A B and C कितनी होगी? 21/40, 14/40 और ये है बेटा 1/8। तो मेरे प्यारे बच्चों आपको क्या करना है, बेस बराबर करना है, यानी कि न्यू रेशो होगी बेटा 21, 14 और 5। लेट मी चेक। तो बेटा हमारी रेशो बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 भी यहां फिनिश हो जाता है। तो आज हमने बेटा दो क्वेश्चन और अटेम्प्ट करे, 59 एंड 58। एक क्वेश्चन मैं आपसे चाहता हूं बेटा आप ट्राई कर लेना। 59 के एक तो जर्नल एंट्री मुझे चाहिए, जर्नल एंट्री के साथ क्वेश्चन दोबारा किया हुआ। Let's try question number 57। तो मेरे प्यारे बच्चों आप 57 ट्राई करके आ रहे हैं बेटा, मैं वेट करूंगा आपकी कि आप सही कर पाओ इस क्वेश्चन को, और एक बार इसका सॉल्यूशन मुझे जरूर भेजना। तो आज के लिए बेटा हम इतना ही रखते हैं बेटा, बाय बाय।